पशकार मैं विवेक बिंद्रा, फाउंडर and CEO, बाड़ा बिसिंस डाट कॉम बहुत सारे बड़े बड़े कॉर्परेट्स मैं देखता हूं परिशान रहते हैं इंप्लोईस बदल नहीं रहे हैं, उनके प्रोड़क्टिविटी पर्फॉर्मेंस नहीं आ रही है कैसे उनको बदला जाए? इसको बोलते हैं चेंज मैनेजमेंट उनके अंदर परिवर्तन कैसे लाया जाए? चेंज लीडर्शिप पर कृष्ण ने बैटल फील्ड में जहां पे धूल है, शोर है, मिट्टी है, तुफान है इतना शोर हो रहा है, शंक बच्चु के तीर चल रहे हैं, वहाँ पे चेंज मैनेजमेंट प्राक्टिस करके दिखाया कैसे किया, कौन से श्लोक में किया, जानना चाहेंगे डाउनवर्ड इंटेग्रिटी सिंड्रोम या वन पर्सेंट बेटर, दो अलग चीले हैं, वन पर्सेंट बेटर इधर, डाउनवर्ड इंटेग्रिटी सिंड्रोम इधर क्या होता यह, कृष्ण ने कहां बता है आप जानते हैं कि HR Human Resource Performance Improvement Plan चलाता है, जो Employee की Productivity, Performance अच्छी नहीं आती जो गलत काम करता है, जो चीटिंग करता है, जो काम ढंक से नहीं करता है, उसके लिए PIP चलाते हैं, Performance Improvement Plan और फिर भी नहीं होता, तो उसको फायर कर देते हैं, कृष्ण ने भी ऐसा Performance Improvement Plan दुरियोधन के लिए चला है था और दुरियोधन तब भी Improve नहीं किया, कृष्ण ने फायर करा दिया वो कृष्ण का फायर था, तीर से, एक Corporate का फायर है, पिंक स्लिप देखें, बहार निकाल देते हैं, जानना चाहते हैं इसके बारे में तो बिकम बिटर, you don't have to do anything, जी गंदे होने के लिए कुछ नहीं करना पड़ता, अपने आप ही गंदे हो जाते हैं, बट तो बिकम बिटर, you have to take action, तो अर्जुन के लिए भगवद गीता, सब लोग कहते हैं, अर्जुन से बोली है गीता, नहीं अर्जुन के लिए नहीं है हमारे लिए, हमारे लिए, नहीं, मेरे लिए, ये गीता कृष्ण ने मेरे लिए बोली, अर्जुन तो एक माध्यम थे, आप जाना चाहेंगे कि अच्छे लोग और अच्छी किताबे एक बार में समझ में नहीं आते हैं, उन्हें बार बार पढ़ना पढ़ता है, इसलिए क किते हैं कि शास्तर उठाओ, शास्तर मत उठाओ, शास्तर उठाओ, जो पढ़ता है वो कभी नहीं लड़ता है और कभी नहीं आ करता है, कृष्ण ने अर्जुन को अलग-अलग नामों से पुकारा, जैसे पार्थ है, गांडीव धारी है, परंतपः है, सब्यसाची है, क्रिष्ण ने क्यों पुकारे, इसके पीछे एक लीडर्शिप की टेकनीक थी, इसके पीछे क्रिष्ण की एक स्ट्राटेजी देगी, कब क्रिष्ण कौन से नाम से पुकारते हैं और वो कौन सी लीडर्शिप स्ट्राटेजी है, इसे क्या कहते हैं इसको, इजार साल पहले इसने मल किया मिल जाएगा जीवन को मिल जाएगा जीवन का पूर्ण आधार अगर जॉइन कर लिया यह वेबिनार कृष्ण ने सुदामा के साथ सर्वेंट लीडर्शिप के प्रिंसिपल कैसे प्रैक्टिस किये थे देखिए मेरे साथ आप किसी भी शेहर से बिहार यूपी या गुजरात पर याद रखना एक ही बात इस वेबिनार का नहीं है कोई रिपीट टेली कास्ट संडे को बारा से दो उसके बाद वेबिनार हट जाएगा आपको तो पता देखो पहले भी ना यह टाइम प्रूवन है पहले भी हमने ऐसे वेबिनार की हैं ज पर पर लेके जाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि रामायन में भी टैलेंट प्रोग्रेशन हुआ था और कृष्ण ने इसके बारे में कौन सा श्लोग बोला है जामवंत ने भी टैलेंट प्रोग्रेशन किया रामचंदर ने भी किया कृष्ण ने भी किया वो टैलेंट प्रोग्रेशन वो सारी चीले हमारे शास्त्रों में पुरानों में दी हैं यह सब मैं आके आपसे सामने रखने वाला हूँ लॉड रामचंद्र ने पहली बार नवरत ने बनाये थे अकबर ने बाद ने बनाये थे कैसे बनाये आप जानना चाहेंगे इसकौन के फाउंडर शिला प्रावपाद साथ डॉलर हाथ में लेके बलकि पाँच डॉलर हाथ में लेके उस समय के चालिस रुपए सतर कंट्रीज के अंदर कैसे अपना एक्स्पैंशन किया कृष्णन दे एक और मॉडर समझाया एक ट्रस्ट का ए बी सी डी एबिलिटी बिलीवेबिलिटी कनेक्टेबिलिटी डिपेंडेबिलिटी क्या है यह जानने के लिए यह बीस जून को हमारे साथ दुपैर बारा से दो बजे और लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे रहा हू अगर आप चाते हो जीवन में खुशियों की भरमार मत भूलना जॉइन दिस वेबिनार पर एक ही बात नो रिपीट टेलिकास अगर आप चाते हो जीवन में खुशियों की भरमार देखो गीता से मिलेगा बिजनस का ग्यान साथ में रखकर बैटना पेन कॉपी और खाने का समान, बीच में नहीं उटना है, बाल में मत कहना, कि समझ में नहीं आई बात, क्योंकि इस वेबिनार का नो रिपीट टलिकाल, आ जाएगी आपकी तरक्की में रफ्तार, अगर जॉइन कर लिया यह वेबिनार, बारा से दो, फाइनली बता रहा हूं, अब शायद रिपीट न करना है वेबिनार, कब करना है, आने वाले रेविवार, इसी के साथ आप सबको मेरा प्यार भरा नमसकार हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, इस वीडियो को तो जरूर शेयर करने के लिए, मेरा समें कोई कमर्शल इंट्रस्ट नहीं, कोई बिजनेस ट्रांड़ाक्शन इसके बाद भी नहीं है इस वीडियो में, मैं यहां कोई कोर्स भी सेल नहीं करने आ रहा हूं, यह जैनुवन मेरा एक अटेंट है, सिंसिर अटेंट है, हमारे सारे रियल ग्यान को आप तक पहुंचाना हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, वीडियो को शेयर करने के आप सब का हिर्दे की गहराईयों से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद